नमस्कार, मैं रितेश कुमार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पोषण ट्रैकर ऐप की जो नई अपडेट आने वाली है उसका काफ़ी दिनों से इंतज़ार हो रहा था। जैसे कि पोषण ट्रैकर विभाग की ओर से भी बोला गया था कि आपके पोषण ट्रैकर ऐप में 30 तारीख के बाद एक नया अपडेट आने वाला है, जो कि आज है 31 तारीख और आज के दिन आपके पोषण ट्रैकर ऐप में एक नया अपडेट आ चुका है। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इस पोषण ट्रैकर ऐप में जो नया अपडेट आया है 11.5 का, इसमें आप सभी की प्रॉब्लम ठीक होगी या नहीं होगी और भी क्या-क्या नए मॉड्यूल जोड़े गए हैं, नहीं जोड़े गए हैं, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लें और इस वीडियो को आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आप लोग क्लियरली देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे एक नया अपडेट आ चुका है और ये अपडेट मैं आपको दिखा देता हूँ। 11.5 का ये नया अपडेट यहाँ पे जुड़ चुका है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे 11.5 का ये नया वाला वर्जन आ गया है। तो चलिए अब हम लोग इसको फटाफट से अपडेट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये अपडेट वाला ऑप्शन को आप लोग इस पर एक बार टच करेंगे तो ये आपका पोषण ट्रैकर ऐप अपडेट होने लगेगा। तो जब तक ये poshan tracker App अपडेट हो रहा है तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। फाइनली देखिए यहाँ पे ये अपडेट हो चुका है। तो आप लोग भी फटाफट से अपने पोषण ट्रैकर ऐप को जल्दी से अपडेट कर लीजिए। देखिए यहाँ पे अपडेट हो चुका है, अब इसको हम ओपन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद ये बेनिफिशरी वाले कैटेगरी, होम विजिट शेड्यूल और बारी-बारी से सभी कैटेगरी के बारे में बात करेंगे जहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो पहले हम बेनिफिशरी वाले कैटेगरी को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जो लाभार्थियों का कैटेगरी है इसमें सभी लाभार्थियों का जो डेटा है वो अपलोड नहीं किया गया है। इस प्रकार की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही होगी। ये प्रॉब्लम अभी आपकी ठीक नहीं हुई है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि पोषण ट्रैकर ऐप की ओर से जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था जिसमें कि तीस तारीख के बाद पोषण ट्रैकर ऐप को क्लाउड सर्वर पे लेके जाया जा रहा है। तो ये जो आप लोगों का पुराना वाला सर्वर है जिस पे आप लोगों का डाटा अपलोड किया गया है, तो उस पुराने वाले सर्वर से इस नए वाले सर्वर पे अभी आपका ये जो लाभार्थियों का डाटा है इसको अपलोड नहीं किया गया है। तो ऐसी प्रॉब्लम आपको अभी देखने को मिल सकती है। जैसा कि सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ ऐसा प्रॉब्लम होगा, चूँकि आपको अपडेट कर लेना है। और देखिए यहाँ पे होम विजिट शेड्यूल का जो ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इसमें भी आपको अभी ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी कि जो लाभार्थियों का डेटा है वो अभी दिखाई नहीं दे रहा है। इसमें अभी क्या है कि अगर हम लोग इस लाभार्थियों के डेटा को ओपन करते हैं तो यहाँ पे अंदर में यहाँ पे देख सकते हैं कि इन लाभार्थियों का डेटा यहाँ पे दिखा रहा है, बट वहाँ पे किसी लाभार्थी का डाटा शो नहीं कर रहा है। तो ऐसे में अभी आप लोग को थोड़ा सा वेट करना होगा, जिससे कि जो नया वाला सर्वर पे डाटा है उसको अपलोड होने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है। तो देखिए अब हम यहाँ पे ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर में जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर में आप लोगों का पुराना वाला डेटा यहाँ पे उपलब्ध है। आप लोग यहाँ पे फिर से जो मॉनिटरिंग चेक लिस्ट है उसको यहाँ पे भर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर यहाँ पे ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर को हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर भी आपका पुराना वाला ही है, यहाँ पे आप ओपन करके भी देख सकते हैं। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे जो मोर वाले ऑप्शन देख रहे हैं, यानी कि अधिक, जिसमें कि संसाधन, प्रोफाइल अपडेट, एमपिन सेट करें, ये सभी जो कैटेगरी है उसको भी हम लोग देख लेते हैं किस कैटेगरी में आप लोग का वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो जैसे कि प्रोफाइल अपडेट करें में आप लोग क्लिक करेंगे तो देखिए क्लिक करते ही आपका यहाँ पे एकदम से ओपन हो जा रहा है। फिर उसके बाद ये जो घटनाएं वाले ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, जिसमें कि योग दिवस, V H S N D जो भी कार्यक्रम हम लोग करते हैं उसकी यहाँ पे कैटेगरी एकदम से ओपन हो जा रही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, देख सकते हैं। और देखिए जिन आंगनबाड़ी बहनों का यहाँ पे लॉगिन प्रॉब्लम है, जिनका लॉगिन नहीं हो पा रहा है कि लॉगिन हो करने में क्या समस्या आ रही है, देखिए यहाँ पे हम पहले लॉग आउट करेंगे। यहाँ पे हमने लॉग आउट कर दिया। लॉग आउट करने के बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, एम पिन डाल के देखेंगे। तो हमने यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करने पे आप लोग देख पा रहे हैं कि कुछ गलत हो गया है, कृपया पुनः प्रयास करें। ऐसा मैसेज आप लोगों को पहले भी देखने को मिल रहा था, अब भी देखने को मिल रहा है। यानी इस प्रकार से आप ऑनलाइन मोड में लॉगिन कर रहे हैं तो लॉगिन नहीं हो पा रहा है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसको ऑफलाइन मोड में लॉगिन करके अपना काम कर सकते हैं। जैसे कि अपना नेट ऑफ कर देना है, ऑफ करने के बाद आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। देख सकते हैं इस प्रकार से आपका लॉगिन हो रहा है। तो मैं यहाँ पे सभी समस्याओं को इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग के साथ जो समस्याएं चल रही है उसके बारे में क्लियरली पता चल सके कि वो समस्या ठीक हुई है या नहीं हुई है। फिर उसके बाद यहाँ पे आप अपना नेट ऑन कर देंगे तो आप फिर से जो वर्क करते हैं वैसा आप वर्क ईजिली कर पाएंगे। तो देखिए कहने का मतलब है कि ये जो 11.5 का अपडेट आया हुआ है, जिसमें हमने आपको बारी-बारी से सभी कैटेगरी के बारे में दिखाया कि कौन से कैटेगरी में काम हो रहा है, कौन से कैटेगरी में अभी काम नहीं हो पा रहा है। तो इस प्रकार की अभी जो समस्याएं आपको देखने को मिल रही है वो होम विजिट में और बेनिफिशरी वाले कैटेगरी में अभी वो समस्या ठीक नहीं हुई है। तो जल्द ही विभाग की ओर से कोई एक और नया नोटिफिकेशन आएगा जिसमें कि आपकी ये जो समस्या है वो जल्द ही ठीक हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो में हमने आपको 11.5 की जो नई अपडेट आई है उसके बारे में सभी कैटेगरी के बारे में बता दिया है। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।